तो सब्सक्राइब मुझे नहीं बोला तो जो गरीबु लोग रोटी पर नमक तेल प्याज खा रहे थे पता है आपको राम बिलास पासमान जी कहते हैं सारे 32 जाटन प्याज गोड़ान में सर जाता है पासमान जी आप पर क्या रहे थे मुझे लगा रहे थे आपके मंत्राले के अधीन सारे 32 जाटन प्याज सनने का मतलब है आप गरीबों में बांट दिये होते हैं गरीब कम से कम महिना बर तो खाता है आर्विन केजरीवाल पीजेपी नहीं है तो फिर कॉंग्रेस को बोड़ते हैं यह बोड़ देना जनता का गाम है मेरा गाम नहीं है मैं नेता नहीं हूँ सम्भीदान में एक ही अधिकार हैं सिर्फ बोड़ डालना बोड़ डालने के बाद कुछ भी नहीं है खाली बोड़तल मैं क्यों कहूंगा किस पार्टी को बोड़ दोगे आपकी जो बी अच्छा लगे जो कंडिडेट अच्छा लगे आप वोड़ उसको देना मैं किसी पा को बेश दिया मोदी जी ने यह रंगा बिल्ला की सरकार कहीं से सुरक्षित नहीं रखने दिया यह दिबंदर फटन भी उसको रात मुखमंत्री बना सकते हैं यह अपने एजेंट भारत के अधुनिक जिन्ना और वैसी के साथ मिलकर शारी कानूने शारी हवाबाजी कर सकते है तो यह क्यों नहीं कानून मनाते लोग मर रहें भूके छातर को पैसा देने के लिए विद्यार्थियों के लिए पैसे नहीं हैं रात और यह मुखमंत्री सहीद भिधाये खरिद लेते हैं सरकार बना लेते हैं यह किसको बर गला रहे हैं इनको समझना होगा देश के नौज हो गए इधर फिर सबर्नों को दस परसेंट आरक्षन दे दिया इधर सबर्न खुस हो गए इधर वेसी जो अधुनिक भारत के जिन्ना है वेजंड के तोर पर एनरसी ला दिया इधर मुसलमान बनाम हिंदू अलसे के बनाम बहुसंग चक्र यह चुनाव जीतने का प्रपग पर आपको नहीं बोला ना मैं तो बात बता रहा हुँ जो गड़ीव लो रोटी पर नमक तल प्याज खा रहे थे पता आपको रामलास पासमान जी कहते हैं छारे बटीस उजाटन प्याज गोड़ान में सर जाता है पासमान जी आप पर क्या रहे थे मुझा लगा रहे थे आपके मंत्राले के अधीन सारे 32 जाटन प्याज सनने का मतलब है आप गरीवों में बांट दिये होते गड़ी कम से कम महिना बर तो खाता यह दो सर पे किलो के डवल संचूरी मारने जा रही है प्याज मोदी जी कहते थे मित्रों मित्रों प्याज तो इतना महंगा हो गया लोकर में रखना है मोदी जी आपने देश की बैंकों को अपने बैपारिक मित्रों को एंपीए में डाल दिया सारे पैसे बैंक डूब गे हम तो बैंक में रूपिया नहीं रख सकते प्याज तो कैसे रखे थे लोग पहले पूछतें थे कि रूपया डेवल कब होगा, अब पूछतें हैं कि बैंक डूपय का कब, मौधी जी कहते थे, मिच्राह, भाईयों देश में जाते, ऐसा ही बोलते है कि नेपाल का रूपया नहीं गरता, बंगलादेश का नहीं गिरता, पाकिस्तान का नहीं गिरता, स्रिलेंका का नहीं गिरता, भारत का ही गिरता है जिस देश का रुपया गिरता है, उस देश का चरितर गिरता है, मोदी जी आज आपका चरितर गिर गिया कहां कहीं इस्वर्ति इरानी की नेतिकता क्यों नहीं चूरिया भेज रही है मेरे पास चूरी है बले मैं इस्वर्ति इरानी को चूरी भेजवाता हूँ मैं अपिल करता हूँ देश की सभी जमताओं से कि वो चूणियां भेजे स्पिरती इरानी को अपने संसदों को ताई कि इनको होसा है ये लोग बेसरम लोग हैं ये हमारे ही पैसे से सत्ता का सुक भोगते हैं चुनाव जीते हैं और हमें भूल जाते हैं बहत दुर्भा के पुनबाद है